नमस्कार दोस्तों बिहार एक्स्प्रेस में आप सभी का स्वागत है सहर साफ 420 गंच के लिए आज का दिन एतिहासिक दिन और एतिहासिक दिन इसलिए कि इस पर 14 साल के बाद कोई भी ट्रेन जो है वो चली है और 14 साल का इंतिजार लोगों का अब खत्म हो चुका है ऑर 14 साल के लिए आज का दिन लिए और जिस ने बहाए को जो है लिए पीरेगा उस ठीस पर 15 पर 15 का आध करके लिए और जिसने भी देखा उसने यह तो सेफी ली या फिर इस जो तो ये पल है इसको वीडियो में कैद करके रख लिया ताकि आगे जो है वो इस पल को याद कर सके तो नर्पद गज से फॉर्बिस गज के बीच CRS कम्पिलीट अब इसकी फाइनल रिपोर्ट जो है वो आनी बाकी है जो भी रिपोर्ट आएगी हम आपको बताएंगे जरूर क क्योंकि ट्रेन को चलाने के लिए CRS एक आखरी पड़किरिया होती है और इस पड़किरिया के बाद ट्रेन की शुरुआत होती है तो CRS की जो भी रिपोर्ट आएगी वो हम आपको जरूर बताएंगे CRS फाइनल होने के बाद इस पर ट्रेन की तीथी गोशित की जाएगी ह या 26 जनवरी को ट्रेन मिल पाती है या नहीं मिल पाती है क्योंकि CRS में जो भी तकनीकी दिक्कतें आती है उसको सुधारने का ठीक करने का जो है वो उसमें टाइम लगता है उसके बाद ही कोई डेट जो है वो तै की जाती है तो CRS कंपलीट है नर्पत गंज से फौर्ट ग अब यहां देख सकते हैं दो नंबर फलेट फौर्म पर CRS की जो है ट्रेन खड़ी है और लोगों का हुझूम देख सकते हैं किस तरह से यहां पर जमा है इस पल को यादगार बनाना चाहते हैं और सेलफी के साथ साथ वीडियो भी रिकोर्ड करके अपने पास जो है रखना चाते हैं तो आप देख सकते हैं यह तीन और चार नंबर फलेट फौर्म है एक जो तीन नंबर फलेट फौर्म है उस पर सिलीपर्स लगाए गए हैं लेकिन चार नंबर फलेट फौर्म पर अभी भी सिलीपर्स आपको नजर नहीं आएंगे तो यह कंप्लीट होता रहेगा लेकिन अभी जो जोगबनी और कठियार वाली लाइन है उसी पर से ट्रेन का पड़े चालन होगा अगर ट्रेन जब भी शुरू होती है तो और आप ये नर्पद गंच की तस्बीर देख रहे हैं जहां पर देख सकते हैं किस तरह से लोगों का जथा है एक जथा आ गया यहां पर ट्रेन को देखने के लिए इस यादगार पल को देखने के लिए और ये नर्पद गंच रेलवे स्टेशन को देखिए दूसरी बड़ सजाया गया है इससे पहले भी एक बार सियार इस हुआ था ललित गराम से नर्पद गंच की बीच और एक बार फिर से आज जो है इसके लिए इतिहासिक दिन है आज भी सजाया गया है फूल और माला से देख सकते हैं यह तस्वीर और ट्रेन जो है यहां पर खड़ी है सियार इसकी ट्रेन तो बड़ी अपडेट यही है कि नर्पद गंच से 420 गंच साथी दर्भांगा से 420 गंच भी कनेक्ट हो गया है और सारसा से 420 गंच कनेक्ट हो चुका है तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए इस वीडियो को यहां पर एंट करते हैं और आपसे मिलते किसी नेक्ट वीडियो में तब तक देखते रिए बिहार एक्सप्रेस यूटूब चैनल